नमस्कार, काफ़ी समय हो गए Windows 7 के दर्शन नहीं हुए, तो मैंने कहा चलिए आज इसको भी देख ही लेते हैं। हम करने क्या वाले हैं कि Windows 7 को जब आप लॉक करते हैं तो उसमें आपको एक पीछे बैकग्राउंड दिखता है, एक वॉलपेपर दिखता है जो कि विंडोज़ का डिफ़ॉल्ट होता है। अभी मैंने यहाँ पे सनलाइट वाला ये सेट कर दिया है, आप अपनी मर्ज़ी से कोई दूसरा तीसरा भी सेट कर सकते हैं, वही देखने वाले हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं। विंडोज़ से रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्टेड चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करिएगा। अब इस काम के लिए सबसे पहले तो आपको स्टार्ट बटन पे आना है, यहाँ पे registry एडिटर ओपन करना है, जिसके लिए आप Regedit लिखेंगे दिख जाएगा। ओपन करने के बाद आपको यस के लिए ऑप्शन दिखेगा, यस कर देंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे HKEY_LOCAL_MACHINE को ओपन कर लीजिए। आगे क्या क्या चीज़ ओपन करनी है वो मैं आपको ये नोटपैड के अंदर दिखा देता हूँ ताकि आसानी रहे। यहाँ पे अब आपको SOFTWARE ओपन करना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद ये एम की सीरीज में MICROSOFT दिखेगा, इसको भी ओपन कर लेते हैं। और ऊपर की ही लिस्ट में आपको करंट वर्जन दिख जाएगा। थोड़ा इस तरीके से मैं बड़ा कर लेता हूँ। हम्म, यहाँ पे करंट वर्जन नहीं है, अभी आपको विंडोज़ का फोल्डर ढूंढना है सबसे नीचे। इसमें आने के बाद ये आ गया हमारा करंट वर्जन। थोड़ा और नीचे करेंगे, नीचे नहीं ऊपर ही रहने दें। अभी Athentication का फोल्डर ओपन कर लेते हैं। आ, यहाँ पे आपको ये logon UI दिख रहा होगा, इसी की हमें ज़रूरत थी, इसको भी ओपन कर लीजिए। यहाँ पे बैकग्राउंड दिख रहा है ना, आ, उसके बाद इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे बगल में आपको ये है OEMBegrund दिखेगा। अब इसको जो है डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। Hexadecimal में ज़ीरो लिखा होगा, ज़ीरो को हटा के आपको एक नंबर सेट कर देना है कुछ इस तरीके से। अब आप सोच रहे होंगे ये तो जो है अभी वॉलपेपर तो हमारा लगा ही नहीं। अभी हमने क्या किया है कि वॉलपेपर लगाने के लिए जो कुछ सेटिंग ज़रूरी थी वो सेव कर दी है। अब वॉलपेपर हमें कहाँ अपना फिट करना है, कहाँ पहुँचाना है, उसके लिए आप आ जाइए सी ड्राइव में। यहाँ पे विंडोज़ का फोल्डर ओपन करेंगे और एस की सीरीज में सिस्टम 32 दिखेगा, ये रहा, इसको ओपन करिए। अब ओ वाला बटन दबा के ओ की सीरीज में आइए, ज़्यादा दो बार ओ दबा दिया, गड़बड़ हो गई थोड़ी, एक बार दबाइए, ये डबल ओ बी ई, इसको ओपन करने के बाद आप यहाँ पे एक बार राइट क्लिक करिए, न्यू पे आएंगे, फोल्डर बना लीजिए, ठीक है। इस फोल्डर का नाम क्या रखना है, I N info, ठीक है, एक बार एंटर। इस फोल्डर के अंदर आपको एक फोल्डर और बनाना है जिसका नाम जो है इस बार Backgrounds रख देंगे, ठीक है। अब चलिए इसके अंदर चलते हैं। यहाँ पे आपको वही फ़ोटो सेट कर देनी है जो कि आप वहाँ पे देखना चाहते हैं। जैसे कि मेरे डाउनलोड में वो फ़ोटो पड़ी हुई है, लेकिन यहाँ पे एक आपको कुछ टर्म्स और कंडीशन बता देता हूँ। जो भी फ़ोटो आप डालने वाले हैं उसका साइज़ जो है ढाई सौ के बी से कम होना चाहिए, नहीं तो वो दिखेगी नहीं। तो ये मेरी फ़ोटो अभी ढाई सौ के बी से ऊपर है, इसको मैं रिसाइज करूँगा। और उसके अलावा एक चीज़ और, आपकी स्क्रीन का जो रेजुलेशन हो, जो साइज़ हो आपकी स्क्रीन का, उस साइज़ की ही फ़ोटो भी होनी चाहिए। तो मेरी स्क्रीन का जो है 1920 1080 तो नहीं है, उसको चेक करने के लिए आपको जो है डेस्कटॉप के ऊपर राइट क्लिक करके स्क्रीन रेजुलेशन पे आना है। यहाँ पे ये देखिए मेरी स्क्रीन का रेजुलेशन ये तेरह छाछठ करके है कुछ।
तो ये दोनों चीज़ जो है मैच करवानी होंगी फ़ोटो में, जिसके लिए हम जो है एक ऑनलाइन वेबसाइट टूल का इस्तेमाल कर लेते हैं। वैसे करेंगे तो थोड़ा और लंबा प्रोसेस हो जाएगा, फटाफट वाला काम है ऑनलाइन का। यहाँ पे कॉम्प्रेस इमेज लिख के आप सर्च कर देना है। ध्यान से देखिए, स्पेस मत लगाना। अब यहाँ पे आपको ये वेबसाइट दिखेगी जिसका हुलिया कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करिए। अभी ये जहाँ पे इमेज हो आपकी उसे बता के ओपन कर लीजिए। ये इमेज हो गई हमारी अपलोड। और उसके बाद यहाँ पे आपको रेजुलेशन डालना होगा जो आपकी स्क्रीन का साइज़ हो, मतलब मेरा जो तेरह सौ छाछठ और सात सौ अड़सठ करके था। एक बार मैं दोबारा चेक कर लेता हूँ, थोड़ा कंफर्म कर लीजिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा। सात सौ अड़सठ, ठीक है। और इस पे से मार्क हटा दीजिए अगर आप रेजुलेशन वगैरह बदल रहे हैं, नहीं तो इसको ऑटोमेटिक ही रहने दीजिएगा। और यहाँ पे सारी चीज़ें बिल्कुल सेट रहने देंगे। एक बार अब कंप्रेस इमेज पे क्लिक करके देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एक सौ चौंसठ के बी की ये इमेज आ गई है। आप चाहें तो साइज जैसे कुछ कम या ज़्यादा हुआ हो तो इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं अस्सी के इसको पिचासी करके देखूँ एक बार, तो उस तरीके से इसमें और भी चीज़ें आ, आ जाएंगी। तो मेरे को ये वाली तो नहीं जम रही है, ये वाली जो है ढाई सौ के बी के अंदर है। मैं इसी को जो है एक बार डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड होते ही आपके ये डाउनलोड करे हुए फोल्डर में दिख जाएगी। ये देखिए यहाँ पे आ गई है हमारी फ़ोटो। अब इस फ़ोटो का नाम आपको क्या देना है वो भी थोड़ा ध्यान देने वाली बात है। पहले तो जो है ऊपर देखिए ये ऑर्गेनाइज वाला बटन तो जो दिख रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक करिए, करके फोल्डर एंड सर्च ऑप्शन में आ जाना है। व्यू पे आएंगे, यहाँ पे ये एक्सटेंशन वाला मार्क हटा के अप्लाई और ओके कर देना। अब इस फ़ोटो का जो जेपीजी वगैरह है वो भी हमें दिखने लग जाएगा। इस फ़ोटो का नाम आपको क्या रखना है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिखे दे रहा हूँ। सेम आपको कॉपी कर लेना है और पेस्ट मार देंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा। नहीं तो नाम वगैरह में कुछ हल्की सी गड़बड़ होगी ना तो काम पूरा बिगड़ जाएगा। मतलब कुछ कंप्यूटर में गड़बड़ तो नहीं होगा, लेकिन जो हम कर रहे हैं वो होगा नहीं। अब उसको कॉपी किया और यहाँ पे आके पेस्ट कर दिया उसी फोल्डर के अंदर। कंटिन्यू के लिए पूछेगा, कंटिन्यू मार देंगे। ये देखिए हमारी फ़ोटो कुछ इस तरीके से आ गई है। अब चलिए करके देखते हैं कि ये सब चीज़ें काम करी कि नहीं करी। पहले तो इसको जो है मैं क्लोज कर देता हूँ और इसको भी क्लोज कर देता हूँ। अब स्टार्ट बटन पे आए, लॉग ऑफ करके देखते हैं और देख सकते हैं आप जो है <laughs> हमारे जो है बैकग्राउंड का वॉलपेपर पूरी तरीके से बदल चुका है। आपने पासवर्ड लगाया होगा तो पासवर्ड डालने के लिए भी पूछेगा। तो इस तरीके से अपने कंप्यूटर को और सुंदर बनाइए, मज़े लीजिए। और लाइक सब्सक्राइब ना किया हो तो वो कर लीजिए। बाकी धूप बहुत निकल रही है, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।